Hello and Welcome Friends, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम pattern कैसे print करा सकते हैं, तो pattern print कराना तो कोई खास बात नहीं है, इसके लिए हम code blocks को open कर लेते हैं, लेकिन खास बात तो आज के वीडियो में ये है कि हम user की मदद से pattern print करेंगे, यानि कि user तैय करेगा कितने रोज, कितने column समय चाह यहां से code blocks को मैं open कर रहा हूँ, फिर इसको use कीजिए, ठीक है, यहां से file पर जाना है आपको और यहां से new file चूज कर लेनी है, यह new file हमने चूज कर ली, अब हमें क्या करना है, अब हमें वो coding करनी है, जिस coding के लिखने से हमारा pattern print होगा, according to the wish of user, ठीक है, तो कितने रोज, क इतने column होंगे, यह user decide करेगा, तो चलिए start करते हैं, hash include, stdio.h, ponio.h, लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम getcs लगाने नहीं वाले हैं, तो int main, यह function हमने लिखा, और फिर यहां पर नीचे आएंगे, तो तीन variable हम बना लेते हैं, a, b, c, यह तीनों variable हमने बना लिए, termination दिया enterprise करके नीचे आए, और यहां पर अब फिर लिखता हूँ, मैं printf, ठीक है, printf लिखा हमने, और यहां पर user को screen पर क्या दिखाएगा, enter the number of rose, तो rose की संख्या कितनी है, यह user enter करेगा, ठीक है, तो जब rose की संख्या user enter करेगा, तो यह तो user enter करेगा, जो भी rose की संख्या होगी, user enter करेगा, तो उसके लिए जवरी है कि हम क्या लिखें, scanf लिखें, तो scanf लिख दीजिए यहां पर, ठीक है, और यहां पर एक बार percent दी लगाता हूँ, और address of a, ठीक है, a में जाके store होगा, तो address of a, यह दे दी, हमने terminate किया, अब यहां पर एक for loop use करूँगा, मैं, for loop में म फिर b की value को increment कर रहा हूँ, ठीक है, यह increment कर दिया, हमने loop की body जो है curly bracket से बनानी है, तो यह curly bracket लगा लिए हमने, फिर for loop लगाया हमने, और c is equal to c की value को इस बार one से, ठीक है, c is equal to one किया, c is less than or equal to b, यानि c की value less than equal to b, ठीक है, और c plus plus कर देंगे हम, ठीक है, यहां पहले खाँ हमने c plus plus, ओके, enterprise किया, और अब यहां पर क्या करना है, print f लिखना है, print f, ठीक है, print f लिखने के बाद, यहां पर हमें क्या print करवाना है, हमें star print करवाना है, कुछ और print करवाना चाहते हैं, तो कुछ और भी दे सकते हैं, फिलाल हम star ही print करवाना चाहते हैं, तो यहां पर star द ठीक है और inverted comma को close करना है close करने के बाद आपको termination देना यानि termination symbol semicolon ओकी फिर नीचे जैसे ही आएंगे तो line change करने के लिए backslash n लिखा जाता है तो आपको लिख देना है print tab लिखा और यहाँ पर line change करने के लिए backslash n डबलनेट quotes में आपको backslash n लिखना होगा और at last आपको क्या देना है return 0 तो यहाँ पर आप return 0 भी दे दीजे जरूर ठीक है यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा curly bracket यहाँ से open हुआ है ठीक है तो यहाँ पर close भी हो जाना चाहिए तो इसको यहाँ पर close कर दीजे फिर यहाँ पर एक जो बचा हुआ curly bracket है उसको नीचे आप close कर दे तो कुल मिला करके एक दो curly bracket हमने open किये थे एक दो curly bracket हमने close कर दीए अब यहाँ से आपको करना है इसे save ठीक है save करता हूँ desktop पर ही कर लेता हूँ और इसे नाम दे देता हूँ इस प्रोग्राम को देखेंगे यह प्रोग्राम हमारा compile हो रहा है यह नहीं तो इसको compile किया हमने program हमारा successfully compiled हो गया ठीक है यह देखिए और अब यहाँ से इसको करते है पर यह नहीं रॉं तो यहाँ लिका हुआ रहा है and the number of rows तो माह लिजे हम यहां पर four enter करते हैं तो यहां Four rows का pattern star pattern print होकर आ रहा है चलिए इसको close करते है फिर हम यहां से इसको compile run कर वाते हो तो यह compile कर वाया हम फिर इसको एक बार फिर at last इसको run करवा लेते हैं यहां से इस बार हम 13 rows print करवा रहे हैं तो यह 13 rows print उपर आएगा तो उमीद करता हूँ यह बात आपके समझ बहाई होगी कि यह coding कैसे लिखी जाएगी और कैसे आपका यह pattern बने का अगर वीडियो पसंद आती हो दिशे शेयर कर सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो